वेलो फ्रेंड्स तो हमारे आज का टोपिक है जो मेसी जुलोजी फस्सेम के स्टुडेन के लिए है तो हमारे आज का टोपिक है डोमिनेंस इंडेक्स सिमिलर्टी एंडेक्स इसका इंट्रोडक्शन से हैं किसी इविलुशन की फैनल लिस्ट तियार करने में बहुत समय लगत पर नंतों यह सब होने के बाद भी ऐनीमल कम्योंटी के structure को समझने में बहुत अधिक 검ma की बाइला नहीं होता है बाइड़ाइवरसिटी किसी ऐनीमल में पाई जाने वाली विभींता हो के आदार पर थ्री टाइब की होती है पस्त है डी डायबरसिटी यह किसी कमयोंटी and habit के अंदर पाए जाने वाली जिवो की बीच की विविनता है lagi यह दो different habits में पाए जाने वाली जिवो की बीच की विविनता है मतब दो अलग-अलग habitat में पाए जाने वाले जिवो की बीच की कड़ी है 期af थर्ड है y diversity यह alpha, ay beta diversity के false verb पुत्पन होती ही तता एक geographical area की range में पाए जाने वाले जियों के बीच की विभिनता है सेकेंड पॉइंट है इंडेक्स जिसमें फस्ट है सिमिलर्टी इंडेक्स और सेकेंड है डिस सिमिलर्टी इंडेक्स तो फस्ट है सिमिलर्टी इंडेक्स सिमिलर्टी इंडेक्स को सर्व प्रतम सर प्रतम बोटनी के सास्टी टी सोर्संस ने विक्सित किया था तथा 1948 को यह प्रकाशित हुआ इसलिए उन्हें के नाम पर यह सोर्संस इंडक्स कहलाता इससे सोर्संस सिमिलर्टि कॉफिशेंट्स भी करते हैं इस index की help से हम यहाँ ग्याद कर सेखते हैं कि किनी दो habit में कौन सी species समान है अत्वा कौन सी दो species common habits रखती है इन्हें analysis के नाम से भी चाना जाता है सेकेंड है dissimilarity index इस index को सरसंस ने 1948 में बताया था यह index समानता ही जनसांकिकी की होती है जिसके द्वारा दो groups के भौंगोलिक शेत्र का division किया जाता है जो सम्मिलित रूप से एक विस्टरत शेत्र बनाते हैं इंडेक्स केस को दो ग्रूप में प्रतिशत की रूप में भी ग्याद कर सकते हैं इसका reference है विल्सन्स पायोडाइवर्सिटी